Hi friends, welcome to GRS Technical Lucent सामान्य ज्ञान में पाठ संख्या 16 प्राचीन भारतीय इतिहास, भारत के यवन राज्य के बारे में आज हम लोग जिक्र करेंगे। भारत पर आक्रमण करने वाले विदेशी आक्रमणकारियों का क्रम है हिंदू, यूनानी, शक, पल्लव, कुषाण। सेल्यूकस के द्वारा स्थापित पश्चिम तथा मध्य एशिया के विशाल साम्राज्य को इसके उत्तराधिकार एंटीओकस प्रथम ने अक्षुण्ण बनाए रखा। एंटीओकस टू के शासनकाल में विद्रोह के फलस्वरूप उसके अनेक प्रांत स्वतंत्र हो गए। बैक्टीरिया के विद्रोह का नेतृत्व डियोडोटस प्रथम ने किया था। बैक्टीरिया पर डियोडोटस प्रथम के साथ इन राज्यों ने क्रमशः शासन किया। Diodotus two, Euthydemus, Demetrius, Menander, Eucratides, Antialkidas तथा हार्मिक्स। भारत पर सबसे पहले आक्रमण बैक्टीरिया के शासक डेमेट्रियस ने किया। इसने 190 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण कर अफगानिस्तान, पंजाब एवं सिंध के बहुत बड़े भाग पर अधिकार कर लिया। इसने साकल को अपनी राजधानी बनाई। किसको बनाई? साकल। साकल याद रखिएगा। और इसे, इसे ही हिंदू यूनानी या बैक्ट्रियाई यूनानी कहा गया। हिंदू यूनानी शासकों में सबसे अधिक विख्यात मिनांडर एक सौ पैंसठ से 145 ईसा पूर्व हुआ। इसकी राजधानी साकल आधुनिक सियालकोट शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। मिनांडर ने नागसेन नागार्जुन से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। मिनांडर के प्रश्न एवं नागसेन द्वारा दिए गए उत्तर एवं पुस्तक के रूप में संग्रहित है, जिसका नाम मिलिंदपनोह अर्थात मिलिंद के प्रश्न या मिलिंद प्रश्न है। हिंद यूनानी भारत के पहले शासक हुए जिनके जारी किए सिक्कों के बारे में निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि सिक्के किन किन राज्यों के हैं। भारत में सबसे पहले हिंद यूनानियों ने ही सोने के सिक्के जारी किए। हिंद यूनानी शासकों ने भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में यूनान की प्राचीन कला चलाई, जिसे हेलेनिस्टिक आर्ट कहते हैं। Hellenistic art. Bharat में गंधार कला इसका उत्तम उदाहरण है। कौन सा गंधार कला किस आर्ट से बना है? तो देखिए लिख लीजिए, हेलेनिस्टिक नी, सी, टक, आर्ट आर्ट। समझें? तो ये था भारत के यवन राज्य के बारे में जिक्र। अगला अध्याय होगा पाठ संख्या सत्रह, शक।